हैद्राबाद दक्षिन भारत के तिलंगाना राज्य में मूसी नदी के किनारे स्थित भारत का चौथा सबसे बड़ा शहर है जिसे निजाम का शहर या सिटी आफ पैलेज जैसे नामों से जाना जाता है यह शहर तिलंगाना राज्य भारत के सरवाधिक विक्सित नद्रों में से एक है जो भारत का सूचना प्राधोगी की एवं जैव प्राध्योगी की का केंद्र बनता जा रहा है है एतिहासिक रूप से हैद्राबाद की भौगोलिक स्थिती काफी दिल्चस्प है यह स्थान प जरों में संस्कृती इतिहास अरंप्र और प्रकृती की आमद गहराई धसी हुई है जो की गर्व का अनुभव करवाती है दोस्तों दूसरे शहरों की तुलना में बहतर तक्नीक के कारण आज हैद्राबाद विश्व के मानचित्र परे प्रमुक्ष शहर बन गया है साथ ही हैद्राबाद ने सूचना प्रोध्योगिकी में तो बंगलॉर को भी पचार दिया है इसी कारण पूरे देश से यहां बड़ी संख्या में लोग हाई-टेक कार्पोरेट आफिस में काम करने के लिए आते हैं फ्रेंड हैद्राबाद भारत के सबसे वेस्ट और महत्वपू हुसान सागर जील बिड़ला मंदिर सालार जंग संग्रहालयादी है जो देश-विदेश के परेटकों को साल भरा कर्शित करते हैं यह भारतिय महानगर बंगलॉर से 544 किलोमीटर दूर है और मुंबई से 750 किलोमीटर दूर है तथा नई दिल्ली से 1551 किलोमीटर दूर है द फिल्म सिटी भारत की सबसे बड़ी फिल्म इंडस्ट्री है जो लगभग 2000 एकर में फैली है यहीं एशिया के सबसे लोप्रिय परितन एवं मनुरंजन किंद्रों में से एक है क्योंकि भारत की सबसे मशूर फिल्म बाहुमली भी हैदराबाद में ही बनाई गई थी फ्रें पर रहने वाले लोगों में 64% हिंदू तथा 30% मुसल्मान और बाकी अन्य धर्म के लोग रहते हैं दोस्तों हैदराबाद शहर आईटी सौफ्टवेर के लिए भी काफी मशूर है यहाँ पर माइक्रोसॉफ्ट याहू और एकल और अमेजन जैसी बड़ी बड़ी कंपनियो के अफिस है इसके साथ ही हैदराबाद में 13 विश्व विद्याले भी है इन में से छे राज्किये और तीम केंद्रिये विश्व विद्याले हैं और बाकी चार में से दो मानित और दो निजी विश्व विश्व विद्याले हैं इसके अलावा यहां कई सारे इंजनियरिंग कॉलेज भी मौजूद है दोस्तों अगर बात करें हैदराबाद शहर के इतिहास की तो किसी समय इस शहर का नाम भाग्य नगर हुआ करता था यहां पर कुतुब शाही मुग्लो एवं निजामों ने राज्जी किया था इसके साथ ही दुनिया का सबसे मशूर कोहिमूर हीरा भ भारत की आजादी के बाद 1956 से 2014 तक हैदराबाद आंध्रप्रदेश राज्जी की राजधानी था लेकिन 2014 में आंध्रप्रदेश और देलंगाना के निर्मान के साथ ही से दोनों राज्यों की राजधानी के लूप में फिर से तयार किया गया था दोस्तों हैदराबाद में स्थित चार मीनार हैदराबाद की पहचान है जो भारत की सबसे सुन्दर सरंजनाओं में से एक है यदि आपने हैदराबाद आकर चार मीनार नहीं देखा तो आपकी यात्रा अधूरी है साथ ही हैदराबाद की बुद्ध प्रतिमा भारत में स्थित एक अखंड पत्थर की पूतम बुद्ध का दुनिया का सबसे उचा मुनुलित है जिसे हुसाइन सागर के बीच में जिब्राल्टर रॉक पर बनाया गया है इसके साथ ही बिरला मंदिर हैदरबाद में सबसे महत्वकून हिंदू मंदिरों में से एक है और पूरे वर्ष दिर्थ्यात्रियों द्वा जाता है राम कृष्ण मिशन के स्वामी रनलातनंद द्वारा निर्मित बिरला मंदिल भगवान विष्णू को समर्पित है त्रेंड साथ ही ये नगर भारत के सभी प्रमुक शहरों परिवान के सभी माध्यमों द्वारा अच्छी तरह से जुड़ा हुआ है और अच्छी प्राइब जरूर करें